आज मन तो नहीं हो रहा था, लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए एक अच्छी वीडियो मैंने बना ली। वैसे हर वेडनेसडे को मेरी वीडियो आती है, लेकिन आज सोचा था वीडियो नहीं डालेंगे, लेकिन कुछ ही देर में एक अच्छा आइडिया आया तो मैंने सोचा बना लेते हैं। तो आपको याद है आरजे का first love वाली वीडियो में एक सीन था जिसमें बकेट में पानी भरने वाला, इसी सीन को आज हम लोग यहाँ पर बनाएंगे। तो इसको मैंने कुछ इस तरीके से बनाया है। चलिए अब अब इसको मोबाइल से बनाएंगे कैसे, उसका कार्यक्रम शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले यार मैं बता दूं, बैकग्राउंड बनाने के बारे में मैंने पिछले कई सारी वीडियोस बनाई है, तो आप सीधा चैनल पर जाके देख सकते हैं। यहाँ पर ये बकेट और नलके का, तो आप भाई अपने बाथरूम से भी सेम लेके वैसा बैकग्राउंड बना सकते हैं। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए पानी वाला सीन होगा, उसको इमोशन में हमें दिखाना है। तो इसके लिए मैं इसको तीसरे फ्रेम में बना रहा हूँ, आप बैकग्राउंड अपने हिसाब से बना लेना। अब इसके बाद हम लोगों को दो बाउंड्री बना रहा हूँ, क्योंकि भाई मुझको पानी दिखाना है कि भाई किस तरीके से नीचे आएगा, उसके लिए मैं बाउंड्री बनाता हूँ, उससे ज़्यादा बाहर जाते हुए नहीं दिखाना है, ठीक है। एक लेवल में पानी आते हुए दिखाना है, उसके लिए मैंने यहाँ पर बना रखा है। अब उसके बाद हम एक और फ्रेम यहाँ पर क्रिएट करेंगे, लेयर सॉरी लेयर फोर, और उसके बाद यहाँ पर वाटर वाला काम करेंगे। जो पानी का कलर है वो कलर चूज़ कर लेंगे, जिस कलर से आपको रखना है, आपको जितना हल्का ब्लू रखना है या ज़्यादा डार्क ब्लू रखना है वो अपना देख लेना। मैं यहाँ पर इसको हल्का ब्लू रखता हूँ और एक डार्क ब्लू इसके जो साइडिंग है वो भी हम यहाँ पर दिखाएंगे। तो पहले हम इसको सिंपली एक रफली टाइप कर लेते हैं, बाद में इसमें साइड साइड में डिटेलिंग अच्छे से देंगे। आपको जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ आप वैसे ही करना, ज़्यादा अभी ये मत सोचना कि यार शुरुआत में अच्छा नहीं दिख रहा, आखिरी में आपको अच्छा देखने के लिए लगेगा। और ये वाला जो प्रोसेस है आपको सिर्फ चार ही फ्रेम में करना है, ज़्यादा ज़्यादा फ्रेम्स में नहीं करेंगे, सिर्फ चार ही फ्रेम में हम लोग करेंगे। और इससे हमारा काफ़ी जल्दी और काफ़ी ईजी तरीके से बन भी जाएगा, इसमें ज़्यादा हम लोगों को डिटेलिंग वगैरह नहीं करनी पड़ेगी। तो मैं जल्दी से इन सारे फ्रेम में कर लेता हूँ, चारों फ्रेम में। इसके अलावा दोस्तों मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो बनाई थी आरजे की तरह थंबनेल कैसे बनाते, काफ़ी अच्छी वीडियो, आप चाहे तो एक बार चेक कर सकते हैं, मैं अपने यूट्यूब पर अपलोड कर रखा है, आप जाके चैनल पर डायरेक्ट देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूँगा। फिलहाल अभी तो उसको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला है मेरे बाकी के वीडियो के हिसाब से, लेकिन एक बार ज़रूर देखना है, काफ़ी अच्छी वीडियो आपको देख के सही लगेगा और उसके ज़रिए आप बैकग्राउंड में अच्छे से बनाना सीख लेंगे। तो यहाँ पर हमारा चारों फ्रेम हो चुका है, सॉरी तीन, हाँ चारों फ्रेम हो चुके हैं यहाँ पर। अब इसके जो लेफ्ट साइड में हम डार्क ब्लू करने की कोशिश करेंगे, इसके लिए मैं यहाँ पर डार्क कलर थोड़ा सेट कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर करना चालू कर लेते हैं। अब इसको भी हम चारों फ्रेम में कर लेंगे अपने हिसाब से, पूरा नहीं करेंगे, बीच में बस हाफ रखेंगे इसको इस तरीके से। अब इसको हम चारों फ्रेम में करते चले जाएंगे। और हाँ मैं जानता हूँ यहाँ पर हो सके काफ़ी लोग बोले भाई यार जो तूने बैकग्राउंड में मतलब ये नलका और बाल्टी वो सेम आरजे की तरह ही दिख रहा है, तो यार ये है कि देखो मैंने वीडियो बनाने का सोचा नहीं था, अचानक से मुझे आइडिया आया तो मैंने सोचा अब इसी बैकग्राउंड को ले लेता, अभी मैं अपना वाला बैकग्राउंड कहाँ बनाऊँ, तो इसलिए मैंने सोचा इसी को यूज़ कर लेता। आप चाहे तो इसी को यूज़ करो, या देखो इसी को मैं बोलूँगा नहीं यूज़ करने के लिए क्योंकि मेरा बैकग्राउंड तो नहीं है, लेकिन आप अपना वाला भी यूज़ कर सकते हैं, अपना बनाना ईजी होगा यार, एक नलका और एक बाल्टी तो बनानी है, हाँ थोड़ा समय लग सकता है। मैंने तो बस यहाँ पर जल्दी बनाने के चक्कर में आधे वाला ही सेम कॉपी कर लिया, लेकिन मैंने यहाँ पर उसको वापस रिक्रिएट किया है। इसके अलावा दोस्तों आप जो पानी पर वाइट वाले रिफ्लेक्शन आती है लाइट की, वो हम लोग यहाँ पर बना लेंगे लाइट की रिफ्लेक्शन वाइट वाली जो भी है, तो उसको यहाँ पर बनाने की कोशिश करेंगे। और इसको हम चारों फ्रेम में सेम जगह पर ही रखेंगे, इसको ज़्यादा मूव करते हुए नहीं दिखाएंगे, नहीं तो काफ़ी घटिया दिखेगा। उसी जगह पर रखेंगे बस। हर फ्रेम पर आप खुद से बनाना, ये नहीं कि एक ही फ्रेम का कॉपी करने लगना, नहीं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। अगर खुद से बनाओगे तो उसमें ज़्यादा आपको अच्छा देखने के लिए दिखेगा। तो इसको मैं अब हर फ्रेम में वैसे ही बना देता हूँ। देखो दोस्तों अब ये आखिरी महीना आने वाला है। मैं चाहता हूँ कि यार 2023 आने से पहले हम लोगों के 2000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाए। 1800 के आसपास हम लोग आ चुके हैं, बस 200 सब्सक्राइबर कम पड़े। प्लीज़ यार कंप्लीट करवा दो, चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों को शेयर करो वीडियो। आप लोगों के लिए इतनी अच्छी वीडियोज़ लाता हूँ यार, कम से कम like करो, कमेंट करो और जितना हो सके उतना शेयर करना। हम लोग चाहते हैं यार बस कंप्लीट हो जाए साल के आने से पहले 2000 सब्सक्राइबर, तो मेरे लिए काफ़ी अच्छा होगा। इसके बाद दोस्तों ये हमारा सिंपली कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर हम लोग कुछ नहीं, अब यहाँ पर मैं पहले ब्लैक कलर सेट कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर थोड़ी बहुत लाइनें खास लेता हूँ। हर फ्रेम में करूँगा, इससे थोड़ा बहुत आपको लगेगा पानी नीचे आते हुए दिखते रहेगा, इससे एक अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। आप लोग आखिरी में देख लेंगे, समझ में आ जाएगा किस लिए हम लोग इसको यूज़ करें। इसके अलावा बस इसको कर लेते हैं। इसको हम चाहे तो और भी मोबाइल से अच्छे से बना सकते थे, मैंने उसको जल्दबाजी में इसको जैसा हो रहा है वैसे मैं बना दे रहा हूँ। फिर भी मोबाइल के हिसाब से काफ़ी अच्छा बना, इसको हम और भी अच्छे से कर सकते थे। तो अगली वीडियो में हो सके मैं इसको दोबारा से रिक्रिएट करके दिखाऊं या अच्छे से करके दिखाऊं, मतलब दोबारा बनाने वाला प्रोसेस नहीं दिखाऊंगा, सिंपली बना के आप लोगों को दिखा दूंगा या एक शॉर्ट वीडियो डाल देंगे बना के। तो यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर बकेट में पानी ऊपर आते हुए दिख रहा है, तो इसको भी अभी हम लोग सही करेंगे। मैं जानता हूँ काफ़ी लोग बोलेंगे यार ये पानी तो बकेट के बाहर आते हुए दिखा रहे हैं, तो इसको भी अभी हम सही कर लेते हैं। जो लेयर टू है बकेट वाला अलग से बनाया था, इसको अब हम ऊपर कर देंगे। और जो ये नलके के ऊपर की तरफ पानी आ रहा है, इसको भी हम लोगों को यहाँ पर सही करना होगा। तो इरेजर के ज़रिए हम लोग इनको एक्स्ट्रा जो लाइन है इनको हटा देंगे वाटर की, और इससे ये थोड़ा परफेक्ट लगेगा नलके से ही पानी आते हुए। तो सिंपली दोस्तों अब यहाँ पर ये बन चुका है, कंप्लीट हो गया है और कोई ज़्यादा कुछ करना नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। इसके अलावा मैंने और भी काफ़ी सारी वीडियो बनाई। यहाँ पर पानी थोड़ा नीचे आते हुए स्लो दिख रहा है, तो आप चाहे तो इसका एफ पी एस बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पर बाईस रखेंगे तो आप पानी काफ़ी तेज़ी से नीचे आते हुए दिखाएगा, जिसके टंकी में जितना पानी उतने तेज़ी से आए। तो बस आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं हम अपने अगली वीडियो में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बाकी चैनल पर बहुत सारी वीडियो जाके देख लो।